कर दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त गिरिस मैं आज आपको ब्लेंडर में कैसे इस तरह से हम यूनिट जो है उसको चेंज कर सकते हैं और कैसे हम अपना मेजर्मिंट हमारे अबजेक्ट में एड़ कर सकते हैं जो बहुत ही जरूरी है आर्किटेक्ट वाक्तूस बनाते हैं अगर कोई ओटोकेट का प्लान लेके उसका में अगर कोई 3D वर्जन बनाना है 3D व्यू पूरा बनाना है कोई बेडरूम कीचन ड्रॉइंग रूम बिल्डिंग बनाना है कोई मेकेनिकल एनिमिशन करना है आर्क पर इसो कर सकते हैं उसके बारे में थोड़ा बहुत आज आपको इंफरमेशन दूँगा और मेजर्मेंट यूनिट हम कैसे चेंज कर सकते हैं इच फीट एंड मीटर जो होता है वो बाइडिफॉल्ट होता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो चलिए दोस्तों मैं आज लेते हैं बाइडिफॉल्ट जनरल और अब यह बाइडिफॉल्ट जो है वो हमारा सेट अप हो गया है तो सबसे पहले मैं आपको मामूस की जो मूवमेंट है उसको सेट कर देता हूं तो यहां पे मैंने मामूस की मूवमेंट जो हो सेट कर दी है तो आपको यहां पर आइक जो है वो सेट अप करके दिखाऊंगा तो यहां से हम सेंट जो है हमारा टैप वहां पे चले जाएंगे यहां पे आएगा सीन्स में अभी करने क्लिप कैमेरा है बैक्ग्राउंड सीन में हमारा अबजेक्ट मोड़ है और एक्टिव मूवी क्लिप है दैन यहां पे सेकंड कर आए वह मराए यूहरा है जैसे यहां पे जाएंगे तो यहन इसन का आप्षन हो राया है तो यहां पर हमारे यूहरा यूनीट वह रहा है यूनीट्स स्टम्स तो ये blender का unit system है unit scale कितना रखना है and आपको separate unit करना है तो आप separate भी कर सकते हैं then में यहाँ से change करता हूँ matrix की जगा मुझे चाहिए none तो अभी कोई भी unit जो है वो implement नहीं होगा imperial हम रखेंगे तो हम यहाँ पे option मिल जाएगा length में feet रखना है adaptive रखना है miles रखना है inch रखना है by default feet active होता है जब हम imperial करते तब उसके बद मुझे यहाँ पे inch-ish में चाहिए inch-ish हो जाएगा मैंने यहाँ से unit तो set up कर दिया लेकिन मुझे यहाँ पे measurement जो है वो देखना है कि कितना measurement है तो यहाँ पे एक टूल दिया है measure tool यहाँ से आप इसका measurement कर सकते है ठीक है यह हमारा हो गया है measure लेकिन मुझे particular age का measurement चाहिए तो हम यहाँ पे हमारा जो options है overlay यहाँ overlay में आ जाएंगे यह overlay पे क्लिक करेंगे अभी यहाँ पे वो option नहीं आ रहा है क्यों नहीं आ रहा है क्योंकि हमें age का measurement चाहिए ages का measurement चाहिए तो अभी हमने यहाँ पे ages mode जाए वो on नहीं किया है तो हमें object mode की जिएगा यहाँ पे edit mode में चला जाँगा और second option पे क्लिक करूँगा यहाँ पे ages पे क्लिक करेंगे यहाँ पे मैं जाँगा overlay में overlay में जैसे हम जाएंगे तो सारे options आ जाएंगे यहाँ पे ऐगा age length जैसे ही मैं age length पे क्लिक करूँगा और a press करूँगा तो सारी ages की length बताएगा जैसे मैं इसको यहाँ से face select करके extrude करूँगा on g axis तो इसकी भी यह value दिखाएगा यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसकी value दिखाएगा तो यह बहुत ही जरूरी हो जाता है जब हम measurement करके हमें work करना हो जब हमें किसी भी object का किसी भी चीज का measurement चीज तब आप इसका option का use कर सकते हैं simple आपको on करना है और scene में जाके यहाँ से आपको unit जो है वो change करना है imperial ठीक है तो आज का topic इतना ही था यह चोटा सा आपको मेरे channel में मैंने यह चोटा अचा वीडियो बनाए है especially unit and measurement तो आपको यह वीडियो कैसा लगा जरूर comment में लिखेगा comment add किजेगा और हो सके तो इस वीडियो को share किजेगा और like कर दीजे ताकि मैं और आपके लिए ऐसे अलग-अलग जो वीडियो है वो बनाता रहूँ और channel को subscribe कर दीजे ताकि जो भी मैं दूसरे ऐसे tips आपके लिए मेरे channel पर रखो तो आपको तुरंत ही message आ जाए तो चलिए दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले कुछ अच्छे से topic में आपके लिए वीडियो बना के लाऊंगा अगर आपको ये session अच्छा लगा हो तो जरूर comment कीजे आपके लिए ये डखो झापके लिए टापके लिए वीडियो ए रखो झाल झाल